आज देशित वीकेंड स्पेशल देखकर आपको अपने देश पर बहुत गर्व होगा भारत ने दुनिया के सबसे घातक हत्यारों में एक पिनाका रॉकेट को डिजाइन किया देश में ही बनाया इसे बनाना कितना मुश्किल है ये कितनी बड़ी चुनौती है और इसे एक्स फ झाइस में जेखकर 5,4,3,2,1,now पिछले कुछ दिनों में हमने आपको पहले स्वदेशी एरक्राफ्ट केरियर, पहले स्वदेशी फाइटर जेट और पहले स्वदेशी लडाकू हेलिकॉप्टर के बारे में बताया है अब हम आपको बता रहे हैं पहले स्वदेशी मल्टी बेरल रॉकेट लाउंचर के बारे में जिसने अपने इंडक्शन के साथ ही लडाई और जीत का स्वाद चका था ये पिछले दो दशकों से भारती सेना में बहुत काम्याबी से काम कर रहा है इसका नाम भगवान रुद्र महाकाल के धनुश के नाम पर पिनाका रखा गया है और ये उसी तरह अचूप और घातक है अब पिनाका को पहली बार निर्यात का ओर्डर मिला है दुनिया के दूसरे देशों की नजरों में भी पिनाका रॉकेट सिस्टम चड़ चुका है हम आपको पिनाका के तबाही पहलाने की जो क्षमता है उसके बारे में ही बताएंगे पिनाका के भविश के बारे में ही बताएंगे लेकिन सबसे पहले आपको लेकर चलते हैं मेकिंग ओप पिनाका दिखाने उस फैक्टरी के अंदर जहां भगवान शिव के धनुश के नाम पर ये रॉकेट सिस्टम गढ़ा जाता है सरहत के खतरनाक पहाड़ी अलाकों में युद्ध के मूर्चे पर जब छिपे हुए दुश्मनों पर वार करना हुए तो पिनाका ही काम आता है बड़े अलाके में बड़ा अटैक करने वाले पिनाका के रॉकेट शत्रू के इलाके में पारूप की बारिश कर देते हैं पिनाका जैसे रॉकेट लांचर को किसी तोखाने से ज्यादा कारगर माना जाता है इसकी रेंज आर्टिलरी गन के मुकाबले बहतर होती है इसे आसानी से कहीं भी ले जाया जा सकता है और बहुत कम समय में तैनात किया जा सकता है पिनाका का केलिबर 210 मिल्लीमीटर का है जो बोफोर्ड के 155 मिल्लीमीटर के मुकाबले में गाफी खथिक है इसलिए तबाही पहलाने कि इसकी ताक्क दी सबर्दस्ट है पिनाका ने भी ताकत का पहला ट्रेलर करगल युद में ही दिखा दिया तब पिनाका को आफीशली आर्मी में शामिल भी नहीं किया गया था तो लोलिंग की लड़ाई में पिनाका ने ऐसी तबाही मचाई कि दुश्मन को पीछे हटने तक का मौका नहीं मिला वो फूर्स टूप के साथ मिलकर पिनाका ने अपने सारे टार्गेट्स को तबाह कर दिया था इसके बाद साल 2000 में भारती सेना में पिनाका की पहली रेजिमेंट बनाई गई पिनाका के घातक हमले की वज़ह है इसकी रफतार अटेक करते समय पिनाका के रॉकेट्स की रफतार 4.7 मेंग यानि 5700 किलोमेटर प्रती घंटे से भी ज्यादा होती है पिनाका को आवाज से 5 गुना तेज रफतार मिलती है इसके प्रोपेलेंट में भरे हुए हाई एनरजी कमपोजेट सॉलिड फ्यूल्स है पिनाका बनाने वाले इस फैक्टरी में पहली बार किसी न्यूज चैनल के कैमरे को एंट्री मिली है और आज आपको पिनाका से जुड़े हर सवाल का जवाब मिल जाएगा पिनाका रॉकेट को उसकी पावर कैसे मिलती है इसमें कितना बारूध है और भविश में पिनाका कितना खतरनाक हत्यार बनेगा ये सब कुछ आपको आगे दिखाएं पर सबसे पहले पिनाका की तेज रफ्तार का फार्वूला समझे किसी भी रॉकेट या मिसाइल के मुख हिस्सों में एक प्रॉपेलेंट होता है यानि वो हिस्सा जहां से इंधन रॉकेट के वारहेड यानि हत्यार को आगे ले जाता है आगे वारहेड होता है यानि हत्यार का हिस्सा जो की दुश्मन की तबाही पहलाता है उसके आगे फ् उनाइटर्स होते हैं जिससे प्रोपेलेंट चलता है यहां पर प्रोपेलेंट यानि पिनाका के उस हिस्से की टेस्टिंग चल रही है जो दरसल पिनाका के हथियार को वार हेड को आगे ले जाएगा इसकी जाच बहुत ज़रूरी है बहुत अच्छे डंग से क्योंकि इसमें अगर कोई भी लीक या क्रैक हुआ तो प्रोपेलेंट पहले ही बिस्फोट कर जाएगा रॉकेट आगे जाने के बजाए वहीं पर फट जाएगा और उससे बहुत नुकसान होगा इसलिए इसके जाच यहां पर एक्सरे मशीनों से बहुत अच्छे स्की जाती कि इसमें कही कोई क्रैक्स या एर बबल ना हो हमारे साथ प्लांट हैड है सुनील जैसवाल साब जैसवाल साब यह हिस्सा है रॉकेट का सबसे मुख हिस्सा है क्योंकि यही हत्यार को आगे ले जाएगा क्या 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 खराबियां आप इसमें ही चेक करते हैं और अगर कोई खराबी पा कहीं पे भी जो वाइड्स ने होने चीए, क्रैक्स ही होने चीए, यह अगर होगा तो it is not suitable for carrying the rockets, अगर यह हुआ और कभी burn हुआ, वो blast होने के chances है, इसलिए इसको यहाँ पे final clearance के लिए, before integration, वारट के साथ में लगने से पहले है, इसको clear करना पड़ता है, तो यहाँ पे जितन लंबाई हो, चाहे छोटा हो या बड़ा rocket हो, composite propeller ने यह बहुत important quality parameter है, कोई भी rocket का assembly करने के पहले, इसमें कोई बड़ा hole नहीं होना चीए, air worlds नहीं होना चीए, cracks नहीं होना चीए, वो blast होने के कागार पे रहता है, इसलिए यहाँ पे अगर यह रहा, तो इसको reject कर दिया बारूद या विसफोट को के साथ काम करना बहुत ज्यादा सावधानी की बात होती, क्योंकि यह बहुत खतरनाक हो सकता है, और तब यह और ज्यादा खतरनाक हो जाता है, जब 100 किलो या 1.500 किलो या 200 किलो बहुत ही high end explosive material किसी एक tube में रखे जाए, जो जिसको की rocket के warhead को चाना होता है, टार्गेट पर पहुँचते ही rocket का warhead तबाही फैलाता है, पिनाका rocket के warhead का वजन 100-200 किलो ग्राम होता है, और इसमें TNT RDX mixture के साथ 20,000 से ज्यादा tungsten balls होती है, जो इलाके को पूरी तोर पर तबाह कर देती है, जब rocket अपने निशाने तक पहुँच जाता है, तब उसका warhead का काम शुरू होता है, warhead यानि वो जगह वो हिस्सा जहां पर बारूद होती है, और साथ में कुछ और material होता है, जो fragmented material भी हो सकता है, चर्रे भी हो सकता है, जो दरसल तबाही फैलाते हैं, इसके अंदर बहुत ही विस्फोटक high end explosive होते हैं, और उसके अंदर दूसरी कई चीज़ें होती हैं, जो तबाही फैलाते हैं, warhead की capacity ही किसी भी rocket की जो शमता है, कोई rocket कितना अच्छा है, वो ये बताता है कि उसका propellant उसको कितनी दूर तक पहुचा सकता है, कितना सठी को निशाना लगा सकता है, लेकिन तबाही का काम इस warhead का होता है, असल आखा का warhead दो टाइप के होते हैं, एक अगर आप जो देख रहे हैं, ब्लैक कलर का वो practice warhead होता है, और एक आप जो यलो कलर का देख रहे हैं, उसमें high explosive warhead होता है, practice warhead जो आर्मी रेगुलर प्रैक्टिस करते रहती, ताकि कि किसी को ट्रेनिंग दीनी हो, इसमें कोई मसाला ड्मी मसाला रहता और उसमें कोई छर्रे नहीं रहते हैं, यलो वाला जो तभाई मचाने का है, इसमें 20,500 छर्रे रहते हैं, टंग्स्टन बॉल के, और करीब करीब 25 किलो RDX Bakes compound रहता है, जो कि तभाई कर सकता है, ये ऐसे एक pod में 6 rocket होते हैं, जो 44 सेकेंड में fire हो जाते है एक पिनाका रेजिमेंट की एक बैटरी में 6 rocket launcher होते हैं, और हर rocket launcher में 6 rocket होते हैं, हर rocket में ये इस तरह का एक warhead लगा होता है, जो 50 से 100 मीटर के इलाके को पूरी तोर पर तभाई कर सकता है, 44 सेकेंड में सारे के सारे 12 rocket fire हो जाते हैं, अब अंदाजा आप ये लगाईए, कि 6 rocket launchers की एक बैटरी जिसमें हर में 12 rockets हैं, यानि 12 चंग 72, 72 rockets जब 44 मीटर में fire होंगे, और हर rocket 50 से 100 मीटर के इलाके को तबाह कर देगा, तो वो कितनी बड़ी तबाही पहलाएगा, और वो भी कितने कम समय में, रेंज 13 किलो मीटर से लेकर 45 किलो मीटर तक हो सकती है, यानि उस चोटी से चोटी रेंज से लेकर बड़ी से बड़ी रेंज तक है, इसलिए पिनाका सबसे ज्यादा लोग पर ये सबसे ज्यादा पसंदीदा हत्यार है, आर्टिलेरी का भारत का और अब आर्मीनिया का वारहेड और प्रोपिलन्ट को जोडने का काम पिनाका की निर्मान का सबसे वहतकूल हिस्सा होता है, इसे बहुत बारीकी से किया जाता है और इसके बाद तैयार रॉकेट की बहुत बारीकी से जाच की जाती है, इसकी उडान सही रहे, निशाना दुरस्त रहे और लंबे स समय तक ये कारगर रहे इसके लिए हर हिस्से को जाचा जाता है इसका वजन और लंबाई चेक की जाती है लॉंच होने के बाद पिनाका की फ्लाइट कैसी होगी कितनी देर में वो टार्गेट तक पहुचेगा ऐसे सभी पेरामिटर्स का कंप्यूटर की मदद से पता लगाया जाता है और इसके बाद ये पिनाका रॉकेट तैयार है दुश्मन को तबाह करने के लिए पिनाका से दुश्मन के सैनिकों टैंकों को निशाना बनाया जा सकता है और इनके जरिये दुश्मन के रन्वे भी बरबाद किये जा सकते हैं पिनाका की एक रेजिमेंट में 18 रॉकेट लांचर होते हैं जो तीन बैटरियों में बटे हुए होते हैं हर लांचर में 12 रॉकेट्स होते हैं जिन्हें केवल 44 सेकंड में फायर किया जा सकता है अगर पूरी बैटरी एक साथ फायर करे तो 44 सेकंड में कुल 72 रॉकेट फायर किये जा सकते हैं यानि एक बैटरी एक वर्क किलोमेटर का इलाका पूरी तोर पर तबाह कर देती है अब यही ताकत भारत से एक्सपोर्ट होकर दूसरे देशों तक पहुँच रही है स्वदेशी पिनाका सिस्टम के लिए आर्मेनिया ने भारत के साथ एक डील की है यह डिफेंस डील करीब 2000 करोड रुपय की है और इस डील के तहत आर्मेनिया भारत से पिनाका रॉकेट सिस्टम पाने वाला प्तहला विदेशी ग्रहाक होगा अभी जो कॉंटेक्ट हुआ उनसे तो उसमें तीनों वर्षन है पिनाका के पिनाका वन जो 37 किलो मेटर है और पिनाका एक्स्टेंड रेंज वो है 45 किलो मेटर और तीसरा है पिनाका गाइडेड जो 75 किलो मेटर है तो वो तीनों अलग-अलग पॉंटिटी का टोटल ओर जो है तीनों का एक साथ उन्होंने कॉंटेक्ट साइन किया वहां की गवर्वेंड पिनाका को ट्रक के जरीए ढोया जाता है जिसमें 6-6 रॉकेट्स के दो पैड होते हैं पूरा पैड एक साथ बदला जाता है यानि कुछ ही मिनितों में इसे रिलोड किया जा सकता है पिनाका की रेंज शुरुवात में 38 किलो मीटर थी जिसे बढ़ा कर 45 किलो मीटर किया गया अब पिनाका गाइड रॉकेट की रेंज 75 किलो मीटर तक कर दी गई है पिनाका की फैक्टरी में हमें ये भी पता लगा कि इसकी रेंज बढ़ाने का प्रोजेक्ट कैसे पूरा किया गया जैस्वल साब पिनाका की रेंज 38 किलोमेटर शुरुआत में होती थी फिर फॉर्टी फाइव हुई अब वो 75 होगा प्रोपेलेंट कितना बढ़ाया जाता है एक समझने की बात के लिए कि कैसे उसकी रेंज बढ़ाया जाते है और उससे क्या प्रोपेलेंट बढ़ा कर करते हैं यहां दो छीज होती है प्डॉपोल्य की दि आणवाइज बढ़ानी होती है और फिरॉप आईज बन शेल्ट कीर कैसा कोजी कविप देखल राकेट में इसमें गाइडिंग सिस्टम भी लगा होता है इससे ना केवल रॉकेट की सटीकता बढ़ गई है बलकि अब फायर होने के बाद फ्लाइट के बीच में भी रॉकेट की दिशा बद्ली जा सकती है अब पिनाका का फ्यूचर प्लाइन भी सामने आ चुका है भविश में पिनाका को और ज्यादा स्मार्ट और घातक बनाने की तैयारी हो चुकी है पंदरा उनको सम्मिट किया है सुमोटो मेग टू प्रपोजल में एक है 130 तू 150 किलो मेटर और एक है 250 किलो मेटर यह पूरा-पूरा दोनों है तो दोनों गाइडेड रहेंगा और उसमें जो 150 किलो मेटर है जो अभी आज के तारिक में अभी तक जो अपने यूजर जो आर् वो 90 km स्मर्च खरीते हैं लेकिन ये उससे जो अंदर 30 km है ये बहुत ज्यादा अच्छा है और दूसरी चीज है कि ब्रह्मोज जो 250 km का काफी हमने प्रपोजल भी दिया प्रपोजल के बाद में डिसकेशन भी हुआ हमने उनको ये बताया कि जो आर्मी के अंदर यूज है जो एर फोर्स और नेवी को छोड़के जो आर्मी में जो पर्टुकलर उसमें सीकर की जूरूत नहीं है जबकि जो ब्रह्मोज का प्राइस है वो करीब करीब 40 करोड के करीब है जबकि हमारा ये प्राइस है ये 8 करोड का है पिनाका मल्टी बेरल रॉकेट लॉंचर सिस्टम को आप छोटा पैकेट बड़ा धमा का कह सकते हैं क्विक रियक्शन टाइम यानि जल्द पलटवार करने की काबिलियत पिनाका को बाकी हत्यारों के मुकाबले दो कदम आगे रखती है जल्दी ही पिनाका की बदत से प्रोसा दिखाये जाना हाथियारों के मामले में आयातक से निर्यातक बनने की राह में भारत का एक बड़ा कदम है टंक्स्टन की ऐसी 20,000 से ज्यादा बॉल्स पिनाका रॉकेट लाउंचर के इस वार हेड में भरी हुई है अंदाजा लगाईए केस वार हेड के अंदर भरे हुए 25 किलो TNT और RDX के विसफोर्ट से ये टंक्स्टन बॉल किस रफ़तार से बाहर आती होंगी और दुश्मन पर किस तेजी से मौत की बोचार करती होंगी पिनाका की यही घातक शमता इसकी रफ़तार और इसका अचूप निशाना इसको इतना जबरदस्थ हत्यार मनाते हैं पिनाका की रेंज भी बढ़ रही है और उसकी सटीकता भी ये नाका की उड़ान लंबी होती जा रही है और इसी के साथ बढ़ता जा रहा है दुश्मनों की दिल में इस रॉकेट लाउंचर का कहर कुश्मोन मिश्रा, जी मीडिया, बाजारगा, महरास्ट